बोपाल कॉंग्रेस के नेताव बीडिये के पूर्व पाध्यक्षा अब्दुल सलीम का दुखत निधन हुआ है कुछ दिन पहले उनकी पतनी का भी निधन हुआ था PC शर्मा ने कहा कि मैं प्रातना करता हूं कि परिवार को संबल दे यह बहुत ही दुखत पल है कोरोना के देश में 80,000 केस आ रहे हैं सरकार टेस्ट के लिए पेसे लेने जा रही जिससे लोग पेसों की वज़ह से टेस्ट नहीं करवाएं इसलिए सरकार को फ्री टेस्ट करना चाहिए गड़े स्विसरजन को ले कर भी पूर्व मंत्री ने सरकार पर हमला बोला पियम की मन की बात को लेकर उन्होंने कहा कि मन की बात में मोदी बोल रहे हैं कि खिलोने बनाओ जबकि इंसान खुद खिलोना बना हुआ है जनता के मन की बात है कि रोजगार मिले भोपाल से ताहिर खान की रिपोर्ट जन्हानी कैसे नहीं भी भोपाल में कल कॉलार में एक दिवाल गरने से एक आदमी की वहां डैत हो गई उसके पहले ओ दिवाल उसके बगर में गिरी थी जून के अंदर वहां मैं कल गया था लोगों ने बताया वहां पर लेकिन उस चीश को समय नहीं पर रहते वहां नगाहने प्तॉचन नहीं दिया और वहां उस समय भी नुखसान हुआ था वर समय जान नहीं गई था समय एक विक्ति की वहां पर जान चलिगी कल मैं उहा पर था और उसको रोका जा सकता था कर समय पर हो जाता है हमने मांग की थी कि पांच लाग रुपे दें को सरकारी नोक्री दें अगर निजन की नहीं सरकारी नोक्री उसको दी जाए और आज दिगवे सिंग जी भी ग्यारा बजे वहां पहुंच रहे है निश्चित तोर पर चुपाए जा रहे हैं कई जगे लोक बह गए डूप गए और में समय यह भखा अस्तिती है इसको कंडो को भी कंडोल निंगर बाए यह आपदा जो है इसको भी आपदा प्रवंदन जो हुंना था हूं नहीं उपाया और वो कंडोल इंग है आज मत्रप्रदेश में सबसे ज़्यादा 1558 केसेद आ गए हैं, देश में 8000 केसेद आ गए हैं, भोपाल में 200 केसेद आ गए हैं, यह लगातारी बिमारी बढ़ती जा रही है मैं दोस्ताओं कि सरकार पुरी तर से इसको कंट्रोल करने में पुरी तर से नाकामयाब हो गई है, इसमें कोई और स्टेप्स उनको उठाना चाहिए कि कैसे इसको कंट्रोल किया जाए, इतने लोगजार हो गए, काम दंदे सबके बंद हो गए, उपर से बाढ़, एक तरफ ज मु कुरा मदरेश इस में दुस्ता है, और उसमें ये कहा जा रहा है कि भाई हई जार रुपए करोना टेस्ट के देना पढ़ेंगे लोगो को जो कराएंगे. और यह इस चकर में लोग टेस्ट नहीं कराएंगे और यह करोणा फेलता जागा हमारी मांग है करोणा टेस्ट निशुल्क होना चाहिए और इसका हिलाज भी निशुल्क होना चाहिए क्योंकि बीस मार्च को जब इस सरकार ने उसके बाद जो कारभार समाला था कोई करोना मदबदेश में नहीं था इसके इस पांच-छे साल के कारकाल में से हुआ इसलिए निशुलक ट्रीटमेंट हो और निशुलक टेस्टिंग हो गणे स्विसर्जन में में मेरा कहना है पहले भी हमने कहा है कि प्रथा ये रही है कि इस साल और जरूर है कि सोचल डिस्टेंसिंग हो लोग घाट पर फीड नहीं लगाएं तो अभी डोल ग्यारस पर क्या हुआ था कि उन्हें एक कचरे की गाड़ी रग दी थी और एक बेना लगा लिए उसमें को रखेगा पिछली साल टेबल रखे हुए थे नगा निगामने और एक कुंड बना था टेबल पर लोग आर्थी करते हैं उसको कुंड में उसको विसरजन कर देते हैं और ये धार्मी प्रता है कि पानी में उसको विसरजन किया जाता है तो कुंड में विसरजन कर वो यह अंदाज कि इसकी इसके पहले उनको मिलती थी सेलरी वह नहीं मिली है कुरे मतवादेश के कही फोन मेरी पासे आ चुक केन सरकार ने कहा है कि जो भी बहुत से कर्मचारी ने भी हटाए जाएगा तो यह कर्मचारी मतप्रदेश में भी हटाने की बीस-पचीस का नियमी लिया है उससे लोगों को हटानी की बात करने जो स्वास कर्मी है उनको जो रंखा में बढ़ोतरी और जो काम एक्स्टा करने उसका पैसा मिलना चीरिया वह मिल नी रहा है वो अलग हरताल करने प्रदेश के साचकी कर्मचारी वो अलग हरताल करने देश से अलग बात आगई किingo सरकार की वह हटाए करमचारी को तो क्ल मिलाकर यह जो और लिले गा एसीockey मिलें कि कोई दूब गया हासिं खता हो गया उस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें